ओगड़ हुई मान्यताएं आस्था दिगंबर, ओगड़ हुई मान्यताएं आस्था दिगंबर, डुबा रहे तथा कथित अंबर। आस्था दिगंबर, राष्ट्र को डुबो रहे, राष्ट्र को डुबो रहे तथा कथित अंबर। पूर्वांचल अग्नि को समर्पित, दक्षिण में भाषा उन्माद, गुलशन सारा उजड़ रहा, हम बिखर रहे पात पात। क्या हो रहा था? सबसे पहले 2014 में इसी बात को मोदी जी ने समझा। आसाम हमारे पास से जा रहा था, मिजोरम हमारे पास से जा रहा था, हमारे पास से नागालैंड जा रहा था, अरुणाचल प्रदेश पे गिद्ध दृष्टि थी। तब की मैं बात करता हूं कि ओगड़ हुई मान्यताएं आस्था दिगंबर, राष्ट्र को डुबो रहे तथा कथित अंबर, पूर्वांचल अग्नि को समर्पित, दक्षिण में भाषा उन्माद, गुलशन सारा उजड़ रहा, हम बिखर रहे पात पात, वो डरा रहे गीदड़ हमें पहनकर बाघांबर। ओगड़ हुई मान्यताएं आस्था दिगंबर, राष्ट्र को डुबो रहे तथा कथित अंबर। और पंच प्यारों को थी तब एक ही लगन, एक ही जिद थी हिंदुत्व को बचाने की, धूर्त संतों का अब एक ही जतन, हेकड़ी है इनकी सनातन को मिटाने की। मक्खी मच्छर चीटे तक अब हो रहे प्रलयंकर। ओघड़ हुई मान्यताएं आस्था दिगंबर, राष्ट्र को डुबो रहे तथा कथित अंबर। और ये विशेष रूप से मैंने कहा कि पंच प्यारों को थी तब एक ही लगन, एक ही जिद थी हिंदुत्व को बचाने की, धूर्त तो संतों का अब एक ही जतन, हेकड़ी है इनकी सनातन को मिटाने की, मक्खी मच्छर चीटे तक अब हो रहे प्रलयंकर। ओघड़ हुई मान्यताएं आस्था दिगंबर। और जिन गुरुओं ने किया धर्म को प्रणाम, उनका बलिदान क्या व्यर्थ चला जाएगा? फांसी पर चढ़े और दीवार में चुने गए शहीदों का रक्त क्या कलंकित कहलाएगा? सत्य पराजित करके जीतेगा आडंबर। ओघड़ हुई मान्यताएं आस्था दिगंबर, राष्ट्र को डुबो रहे तथा कथित अंबर। मैंने ये भी कहा, मैंने वहां पर गुरुदेव के समक्ष ये भी कहा, गुरुदेव काट रहे जीवन रेखा, बुजदिल बहादुरों आग मत लगाओ, ये देश बहुत प्यारा है, आग मत लगाओ, ये देश बहुत प्यारा है, कठपुतली बने हुए विदेशियों के हाथों की संकीर्णता त्यागो, ये देश ही तुम्हारा है। क्यों बढ़ा रहे हो फिर से, क्यों बढ़ा रहे हो फिर से गद्दारों का नंबर? ओघड़ हुई मान्यताएं आस्था दिगंबर, राष्ट्र को डुबो रहे तथा कथित अंबर। ये मैंने बात कही। राष्ट्र को छोटे छोटे पोखरों में बांटकर आसमान में वक्तिया नारे उछालकर कुर्सी को चिपकाए हुए हो अपना जर्जर बदन से, जैसे मरे हुए बच्चे को चिपकाए रखती है बदरिया अपने सूखे तन से। टोटकों से लेकर जंतर मंतर की राजनीति तक कुछ समय के लिए राष्ट्र को बहरा, गूँगा, लंगड़ा, लूला बनाकर रख सकते हो। अपने काले कारनामों को सफेद मलमली खादर में ढक सकते हो, पर याद रखो तुम और तुम्हारे बिरादरी वाले सारे खरे खोटे सोने पीतल आगामी दिनों एक ही लोहार की भट्टी में गलेंगे, अपनी करनी का फल भोगेंगे, किस्त किस्त खंड खंड पड़ेंगे। यार देशभक्ति कोई वेश्या या तवाइफ नहीं जिसे बेच दो भ्रष्ट बेईमान व्यापारियों के हाथ, या कि ईमान अभी इतना नपुंसक नहीं हुआ है जिसे गिरवी रख दो अंधेरे कुएँ में छिपे गिरगिटी शैतान के पास। और ये खजाना जिस पर कुंडली मारकर बैठे हो, ये भी नहीं है किसी गरीब की जोरू जिसे अंधे की रेवड़ी की तरह अपने भक्तों को कर दो खैरात। हम समझते हैं तुम और तुम्हारे मुर्गों की औकात, जो मिलाएँगे हाँ में हाँ, देंगे समयबद्ध बांग, रात होते होते जिनकी नैतिकता पी रही होगी शराब और चरित्र, और चरित्र लूट रहे होंगे किसी की सिंदूरी मांग। क्योंकि तुम्हारी सभा में राजनीति इंद्र के अखाड़ों के समान अप्सराओं की तरह नाच रही है, और उधर शस्य श्यामला भूमि वाला bharat जहाँ नैतिकता रो रही है, चीख रही है, वो अखबार के खेत में अपने लहू को छींचकर खबरें उगाने वाला श्रमजीवी पत्रकार या कि खान में काम करने वाला मजदूर अथवा मोर्चे पर लड़ने वाला जवान रात अंतिम पहर पहुँचा होगा अपने घर, अपने नन्हे मुन्ने बबलू के पास जो अभी तक नहीं सोया, पापा के इंतजार में, ताकि पूछे पापा बाल वर्ष गुजर गया, कहाँ है मेरी स्लेट, कहाँ है मेरी किताब। पापा सत्य क्या होता है तुम्हारे अखबारी चेहरे पर इतना धुंधला पड़ चुका है कि दिखाई नहीं देता। ईमानदारी से मेरी स्लेट पर लिखकर बताओगे, लेकिन प्रश्न है मेरी स्लेट मेरी किताब कब लाओगे। तभी उस श्रमजीवी मजदूर की आँखों में उतर आया होगा खून, उठ खड़ा हुआ होगा तूफान। देश के करोड़ों बच्चों के अंधकारपूर्ण भविष्य के कारण, देश के करोड़ों बच्चों के अंधकारपूर्ण भविष्य के कारण टूट गया होगा मोरबी का बाँध। बाल वर्ष गुजर गया, कुछ सियासतदान आदमी कुर्सी के खिलौने के लिए लड़ रहे हैं, इसलिए समूचे राष्ट्र के नौनिहाल उनसे प्रश्न कर रहे हैं कि कहाँ कैद करके रखी है तुमने हमारी मुस्कान। क्या संसदीय गगन में, राष्ट्रपति भवन में, ऊँची ऊँची अट्टालिकाओं में, कोर्ट कचहरी न्यायालयों में, भ्रष्ट बेईमान व्यापारियों के गोदामों में, या पूंजीपति किसानों के खेत खलियानों में? कहाँ कैद करके रखी है तुमने हमारी मुस्कान, हमारी जवाब दो, वरना अब मैंने थोड़ा सा बदल दिया, वरना इन पचहत्तर वर्षों में बच्चों की रूहें उठकर इंतकाम देंगी और आगामी दिनों तुम्हारा भी कर देंगी सत्यानाश। वो मेरी बात आज सत्य निकली और वो लोग जिन्होंने इस सत्ता को हथियाया था वो सीधे सीधे पटियों पे आ गए। आज बिल्कुल जि, जिस तरह भागा दौड़ी हो रही है, इस बात को आप समझ रहे हैं ना। रिंद सभी प्यासे प्यासे मधोश दिख रही साकी है, अभी तो केवल नब्ज मिली है, इलाज मर्ज का बाकी है। पटरी से रेलवे उतार दी, किसका दोष हम क्या जाने। पूरा देश सराय बना दी, कहां से आए लूले काने। सरे आम देश को लूटा, किसने लूटा राम ही जाने। जानबूझ अनजान बने इस महफिल के बूढ़े शाने। काका चतुर सुजान बहुत, चुप बैठी घर में काकी है। अभी तो केवल नब्ज मिली है, इलाज मर्ज का बाकी है। और सूबेदार सभी तानाशाह, जरा देखिए जेल से चला रहा है सरकार, जेल से सरकार चलाने की सोच रहा है। वो उधर बाई का तो हालत ही रणचंडी बनी हुई है। क्या है यार इस देश में क्या हो रहा है। सूबेदार सभी तानाशाह, फरियाद करे तो करे हम किससे, राजा रानी सभी रंगीले, जिनके हैं सब स्वर्णिम किस्से। और योजना भर का नाम लिया तो बटने लगे अभी से हिस्से, कमीशन तो देना ही होगा, मिलो दिल्ली में जाके मिस से। अच्छे अच्छे पिसे जहां पर बड़ी पुरानी चाकी है, अभी तो केवल नब्ज मिली है, इलाज मर्ज का बा। और ये अंतिम पंक्तियां कहकर बैठूंगा। मैं वो सौभाग्यशाली कवि हूं जिसने दिल्ली में रामलीला मैदान में वो सारे लोग सामने बैठे हुए थे, सारे लोग उनके सामने ये पंक्तियां पढ़ी मैंने कि चका चौंध में तुम चौंधियाए, अंधकार को भूल गए, धन दौलत बेभव पाते ही दरिद्र जनों को भूल गए, द्वारकाधीश बने क्या तुम, मित्र सुदामा भूल गए, और गोरी चमड़ी के चक्कर में असली माँ को भूल गए, गोरी चमड़ी के चक्कर में असली माँ को भूल गए, स्वदेशी को छोड़ सजाली तुमने विदेशी झांकी है, अभी तो केवल नब्ज मिली है, इलाज मर्ज का बाकी है, अभी तो केवल नब्ज मिली है, इलाज मर्ज का बाकी।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।